Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम Vikash Nehra है एंड आज के वीडियो में अपन बात करेंगे कि how to warm up S M T P server using MailWizz warm up plan. तो अभी जो mailwizz का नया वर्जन है उसके अंदर एक Warm Up का प्लान आया है। तो उस प्लान में क्या एक आप शेड्यूल बना सकते हो एंड उस शेड्यूल को ही यहाँ पे एक जो प्लान ना नाम दिया गया, मतलब उस शेड्यूल बना के आप किसी भी S M T P server में वो लगा सकते हो। तो फिर आ, उस S M T P server का यूज़ करके आप कोई भी कैंपेन लगाओगे तो उस शेड्यूल के हिसाब से आपके ईमेल जाते रहेंगे, मतलब उस Warm Up प्लान के हिसाब से आपके ईमेल डे बाय डे उसमें जाते रहेंगे। एंड उसी इंक जो आप इंक्रीमेंट उसमें सेट करोगे या जो पर आवर की लिमिट या जो पर डे की लिमिट उसमें आप सेट करोगे उसी हिसाब से आपके ईमेल डेली सेंड होते रहेंगे। तो आपको एक डेली कैंपेन वगैरह लगाने की नीड नहीं है डेली के यहाँ आज इतने दो सौ करने अपने को, कल चार सौ, तो वो अभी आप इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। आप ऑटोमेटिकली उसमें आप एक आपने आपको एक Warm Up प्लान बनाना है, वही Warm Up प्लान आपको जो आपका डिलीवरी सर्वर है या S M T P server है उसके अंदर वो ऐड करना है। तो चलिए वो अपन देखते हैं। एंड लास्ट वीडियो में मैंने एक mailwizz Install करके आपको दिखाया था, तो वो भी आप ज़रूर देखें कि कैसे अपन mailwizz Install कर, कर सकते हैं ए डब्ल्यू एस के अंदर, वो मैंने इसमें दिखाया था, तो वो भी आप ज़रूर देखें। तो यहाँ पे मैं हूँ इसके अंदर एडमिन पैनल में एंड यहाँ पे आपको आना है सर्वर में एंड यहाँ पे आता हूँ मैं Warm Up प्लान्स में। ओके जी, उसके बाद आपको क्या करना है, क्रिएट ए न्यू पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको नाम रखना है, तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ माई प्लान, मैंने यहाँ पे नाम रखा। एंड यहाँ पे जैसे सेंडिंग काउंट मैंने यहाँ पे रखा फाइव, जैसे आपको टोटल या टारगेट यहाँ पे आप रख दो, तो मैं टोटल यहाँ पे रखता हूँ फाइव थाउजेंड। एंड यहाँ पे आप सेंडिंग कोटा टाइप यहाँ पे आवरली डेली आप रख सकते हो। सेंडिंग स्ट्रेटेजी दो हैं, लीनियर है एंड ये सेकंड वाली है। तो लीनियर में क्या होता है, एक जो एक जो ग्राफ में होता है ना लीनियर, मतलब एक ही समान एक ही सीधी रेखा में वो चलता रहता है, मतलब जो जो भी कुछ होता है ना उसमें वो आ, ऐसे ऐसे बढ़ता नहीं है कि आज इतने हो गए कल उससे ज़्यादा होगा, या इसमें वो एक ही समान रहता है। और जो सेकंड वाले स्ट्रेटेजी है उसमें क्या ग्राफ ऐसे धीरे धीरे ऊपर जाएगा ऐसे, ओके, फिर वो मतलब ज़्यादा उसका इंक्रीमेंट होता रहेगा। उसके बाद यहाँ पे सेंडिंग इंक्रीमेंट परसेंट अपने को पूछ रहा है, तो यहाँ पे अपन फाइव परसेंट यहाँ पे मैंने किया सेलेक्ट एंड उसके बाद मैं यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही आप सेव चेंजेस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इसने एक Warm Up का प्लान यहाँ पे बना दिया है फाइव डेज़ का। एंड ये उसका ये यहाँ पे इसने लिए ये रखा है, लीनियर रखा है। लीनियर मतलब ये देखो एक ही समान यहाँ पे चल रहा है, एक ही समान इसमें इंक्रीमेंट हो रहा है एंड कोई इसमें चेंजेस वैसे नहीं आ रहा है ना। तो यहाँ पे ये दूसरे वाला भी आप सेलेक्ट कर सकते हो एंड मैंने यहाँ पे इस पे सेव चेंजेस पे क्लिक किया।
एंड फिर इसने एक अलग प्लान यहाँ पे मेरे को बना के दे दिया ऐसा कुछ। ओके, तो दोनों स्ट्रेटेजी में अलग अलग यहाँ पे डिफरेंस आपको मिलेगा। तो ये आप यहाँ पे प्लान यहाँ पे आपने जैसे क्रिएट कर लिया, अपने हिसाब से आप लिमिट यहाँ पे डाल देना, टारगेट या टोटल जो भी आपको करना है। जैसे मैं भी इसको टारगेट पे करता हूँ एंड सेव चेंजेस पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे फिर थोड़ा डिफरेंस आएगा, पता नहीं ये सेम ही है या वो है, या फिर अगर ये सेम ही आ रहा है ना तो आप दोबारा से यहाँ पे Warm Up पे जाके नया प्लान क्रिएट कर लेना। कभी कभी वो वैल्यूज समान भी दिखा देता है। ओके, उसके बाद आ, आप आपको क्या एक्टिव प्लान पे आपको क्लिक करना है। मैंने इसको किया एक्टिव। जैसे अभी जो प्लान है ना अपना एक्टिव दिखा रहा है, जैसे भी आप दोबारा भी इस इस पे आओगे तो यहाँ पे आपको ये सारा कुछ दिखा देगा। आप यहाँ से यहाँ स्टेटस अभी है अपना एक्टिव, यहाँ पे आप और भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, डिलीवरी सर्वर में आना है एंड यहाँ पे मान लीजिए आपके पाँच एस एम टी पी है, तो जिस भी एस एम टी पी में आपको ये ऐड करना है उसके यहाँ पे इस पर क्लिक करना है सेटिंग में एंड अपडेट पे आपको क्लिक करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको एक Warm Up प्लान मिलेगा। तो यहाँ पे जो भी आप, जैसे मैं इसको नई टैब में कर लेता हूँ, यहाँ पे अपना जो नाम था वो था माई प्लान, अपने माई प्लान नाम से उसको रखा था। तो जैसे मैं यहाँ पे माई प्लान माई लिखते ही यहाँ पे ड्रॉप डाउन में उसका वो नाम आ जाएगा। तो जैसे ही मैं इसको सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे भी जो अपना प्लान है वो यहाँ पे दिखा देगा अपने को। ओके, एंड उसके बाद आपको जस्ट सेव चेंजेस करना है। तो जो भी इस एस एम टी पी के थ्रू जो भी आप कंपेन वगैरह लगाओगे वो इस लिमिट के हिसाब से यहाँ पे चलता रहेगा आपका। ओके जी, एंड यहाँ पे भी आप सेट वगैरह कर सकते हो कि आप एक मेल के बाद दूसरा मेल कितने मिनट के बाद जाए। तो यहाँ पे जो माइक्रो सेकंड में यहाँ पे ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं, तो आप यहाँ पे जैसे तीन लाख रखोगे तो मतलब वो पाँच मिनट के बाद आपका दो दूसरा मेल वगैरह जाएगा। आप वो माइक्रो सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करके आप यहाँ पे देख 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 लेना। ओके, उसके बाद यहाँ पे आपको जस्ट सेव चेंजेस करना है एंड ये सारी चीज़ें इस कम इस एस एम टी पी अप्लाई हो जाएगी एंड इस एस एम टी पी का यूज़ करके जो भी आप कंपेन लगाओगे उस पर अप्लाई हो जाएगी। ओके, तो ऐसा कुछ आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हो एंड यहाँ पे और भी आप Warm Up प्लान अपने अदर एस एम टी पी के लिए भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। एंड Warm Up से रिलेटेड मैंने पहले भी वीडियोस बना रखे हैं तो वो भी आप ज़रूर देखें। यहाँ पे जैसे मैं इस, इसको स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे जैसे आप कोई भी एस एम टी पी या जीमेल वगैरह का वो ऑटोमेटिक अगर आ, आ, आपको करना है तो ये दो वीडियोस आप ज़रूर देखें। एंड Warm Up से रिलेटेड मैंने स्ट्रेटेजी के भी वीडियोस भी बनाए हुए हैं, ये देखो create ip warm up strategy, तो वो भी आप ज़रूर देखें। एंड मेरे वेबसाइट पे भी आपको एक टूल मिल जाएगा, टूल में आना वे इस यहाँ पे ip warmup पे क्लिक क्लिक करना है एंड यहाँ पे भी आप स्ट्रेटेजी यहाँ पे बना सकते हो कि आपको कितना करना है और डेज आपके कितने हैं। तो यहाँ पे ऐसे करके आप यहाँ पे स्ट्रेटेजी बना सकते हो एंड यहाँ पे भी उसको अप्लाई कर, कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही है और अभी तक अगर आपने मेरे मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।